legal updates discuss करने वाले हैं जो कि आपको हेल्पफुल रहेंगे फॉर योर CLAT 2025 एग्जामिनेशन। बहुत बच्चों को यूं टेंशन हो रही है कि legal updates कहाँ से करें, कौन से लीगल टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं जो मिसलेनियस टॉपिक्स की फॉर्म में हमसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। ये ना बहुत ही डिस्प्यूटेड था। हमारे पार्लियामेंट ने कानून पास किया जिससे उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अदर इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट का तरीका बदल दिया। ऐसा नहीं है कि अंडर दी गार्ब और under the veil of this provisions और these privileges कि आप कुछ भी कर रहे हैं। Hello my lovely students, a very warm welcome to today's session. I hope all of you are doing absolutely fine and ready to begin with today's session, जहां पर हम important legal updates discuss करने वाले हैं जो कि आपको हेल्पफुल रहेंगे फॉर योर CLAT 2025 एग्जामिनेशन। अब क्योंकि हार्डली 10-15 दिन आप लोगों के पास बच गए हैं, उसमें बहुत बच्चों को यूं टेंशन हो रही है कि मैम प्लीज बता दो legal updates कहाँ से करें, कौन से लीगल टॉपिक्स इंपॉर्टेंट हैं जो मिसलेनियस टॉपिक्स की फॉर्म में हमसे पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो एक सिमिलर वीडियो ऑलरेडी मैं उसमें डिस्कस कर चुकी हूँ, इंपॉर्टेंट लीगल जजमेंट्स जहां पर हमने डिस्कस की थी। तो आज के इस सेशन में भी सिमिलरली जो इंपॉर्टेंट legal updates हैं जिनसे आपको मिसलेनियस पैसेजेस पूछे जा सकते हैं वो भी हम आज की क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। चलो जी, now without any further ado, तो सबसे पहला है rights of children born out of void marriage. देखो जनरली अगर हम हिंदू मैरिज लॉज की बात करें ना, तो जो वॉइड मैरिज के बच्चे होते हैं ना, इलेजिटिमेट चिल्ड्रन हम उनको कहते हैं। और इलेजिटिमेट चिल्ड्रन होने की वजह से उनको फादर की एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का हिस्सा नहीं मिलता। उनको क्या मिलता था? जो फादर की सेल्फ एक्वायर्ड प्रॉपर्टी है, जो फादर की सेपरेट uh, प्रॉपर्टी है, यानी कि जो उन्होंने अपने हार्ड वर्क से खुद अर्न की है, जिसमें एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का कोई भी हिस्सा जो है इन बच्चों को नहीं मिलता था, those who were born out of void marriages. But अब सुप्रीम कोर्ट ने इस पे एक डिफरेंट पोजीशन बताई है, सुप्रीम कोर्ट ने एक डिफरेंट ओपिनियन दिया है इस पे, अब हम वो जानते हैं। Children from void and voidable marriage entitled to parents share in ancestral property. इसमें ये जनवरी 2024 की न्यूज है। Supreme Court in the matter of Revana Siddappa versus Mallikarjun has affirmed, affirmed मतलब approved, that a child, a child born out of a void or voidable marriage, या आपकी मैरिज शुरू से वॉइड थी या वॉइडेबल थी और आपने उसको नल एंड वॉइड करा लिया है, दोनों के बच्चों को, चाहे वो वॉइड मैरिज है चाहे वो वॉइडेबल मैरिज है, दोनों के बच्चों को क्या मिलेगा प्रॉपर्टी में, अब एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में भी हिस्सा मिलने वाला है। Then to claim a share in their parents share of Hindu undivided family property under the Mitakshara law. However, it was emphasized that such a child cannot automatically be considered a coparcener. यानी कि उसको कोपार्सनर नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि वो एक इलेजिटिमेट चाइल्ड है। कोपार्सनर मतलब जैसे ग्रैंडफादर है, फादर है, फिर बेटा है, ये कोपार्सनर की सीरीज होती है, या बेटा है या बेटी है। बट अब जो इलेजिटिमेट चाइल्ड है वो इमीडिएटली कोपार्सनर तो नहीं बन जाएगा, बट इसका मतलब ये नहीं है कि उसको एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में अधिकार नहीं मिलेगा। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीके से जो ये वॉइड और वॉइडेबल मैरिज के बच्चे हैं उनको एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में अधिकार दिया है, ठीक है जी, जो कि एक बहुत ही अच्छा स्टेप है। फिर है Supreme Court on chief election commissioner appointment. देखो ये ना बहुत ही डिस्प्यूटेड था, हमारे पार्लियामेंट ने एक कानून पास किया जिससे उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अदर इलेक्शन कमिश्नर्स की अपॉइंटमेंट का तरीका बदल दिया। पहले जो अपॉइंटमेंट की कमेटी थी डिफरेंट थी, अब जो है वो अपॉइंटमेंट कमेटी डिफरेंट बन गई है। अब जो है कौन कौन है अपॉइंटिंग कमेटी, अपॉइंटमेंट कमेटी में? पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया थे, लीडर ऑफ ऑपोजिशन थे और हमारे प्राइम मिनिस्टर थे। तो एक तरीके से बैलेंस्ड अप्रोच थी पहले जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंटमेंट की कमेटी बनाई गई थी। अब अगर हम बात करें तो उसमें क्या बदलाव हुआ है? उसमें हमारे शायद हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं उस कमेटी में, और हमारे लीडर ऑफ ऑपोजिशन हैं, और हमारे एक, अ, यूनियन मिनिस्टर होंगे who will be nominated by the prime minister. तो चीफ जस्टिस को यहाँ से इस कमेटी से हटा दिया गया है, जिससे कि बहुत सारे लोगों को ऐसा लगता है कि ट्रांसपेरेंसी नहीं रहेगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर की वर्किंग में, क्योंकि एक तरीके से सेंट्रल गवर्नमेंट के दो रिप्रेजेंटेटिव्स हो गए, एक पीएम हो गया और एक जो उनके द्वारा अपॉइंट किया जाएगा यूनियन मिनिस्टर वो। तो एक तरीके से लीडर ऑफ ऑपोजिशन को उतनी उनकी जो आवाज है वो इतनी स्ट्रांग नहीं रहेगी, उनके ओपिनियंस को इतने अच्छे से नहीं सुना जाएगा। अब देखते हैं सुप्रीम कोर्ट ने इस पे क्या कहा। सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज कर दिया to stay new law excluding CJI. देखो पहले पैनल में सीजेआई भी थे, पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर को अपॉइंट करने वाला जो पैनल था उसमें हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी थे। नए लॉ के बाद इनको हटा दिया गया है। Picking chief election commissioner, election commissioners, the Supreme Court declined a request for an interim stay for the new law excluding the Chief Justice of India from the panel to select the Chief Election Commissioner and Election Commissioner. तो सुप्रीम कोर्ट ने रिफ्यूज कर दिया, नहीं भाई हम स्टे नहीं करेंगे, we do not find any flaw in this law. ठीक है, इसके बाद देखते हैं और क्या हुआ। अब ये यूपी मदरसा एजुकेशन एक्ट, ये भी बड़ा डिस्प्यूटेड था क्योंकि हमारे जो यूपी गवर्नमेंट ने कहा था कि भाई इसको हम स्ट्रक डाउन कर देंगे, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी इसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया था। तो सुप्रीम कोर्ट ने एक तरीके से पहले तो इस ऑर्डर को स्टे कर दिया था कि भाई नहीं, हम एकदम से मदरसास को खत्म नहीं कर सकते। अब सुप्रीम कोर्ट का देखते हैं इस पे क्या ओपिनियन आया है, जो यूपी में मदरसाज हैं उससे रिलेटेड हमारे सुप्रीम कोर्ट का क्या ओपिनियन आया है। सो, यहाँ पर chief justice of India D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala, Manoj Mishra in the case of Anjum Quadri and another versus Union of India and others observed. क्या ऑब्जर्व किया, मतलब ऑब्जर्व मतलब उन्होंने क्या रूल किया।
In striking down the UP Board of Madrasa Education Act, the High Court prima facie misconstrued the provisions of the Act. The Act does not provide for any religious instructions. The object and purpose of the statute is regulatory in character. यानी कि एक तरीके से क्या कहा, अभी रिसेंटली जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है उसमें तो सुप्रीम कोर्ट ने इसको वायलेशन ऑफ सेक्युलरिज्म कहा है। फिर earlier Allahabad High Court struck down the UP Board of Madrasa Education Act as unconstitutional. तो पहले इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी उसको अनकॉन्स्टिट्यूशनल जो है डिक्लेयर कर दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने भी एक तरीके से क्या कहा है recently, that this Madrasa Act of UP, यानी कि उत्तर प्रदेश में जो ये मदरसा एक्ट है, it is in violation of secularism. कहीं ना कहीं वो एक रिलीजन को बढ़ावा देते हुए दूसरे रिलीजन्स को सप्रेस कर रहा है, इक्वालिटी को प्रमोट नहीं कर रहा है, इसलिए हम इसको, uh, in violation of secular, uh, in violation of the principle of secularism, जो हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, उसके वायलेशन में मानते हैं। और एक तरीके से इन्होंने भी क्या किया है, they have upheld the view taken by the Allahabad High Court. ठीक है जी, अब इसके बाद देखते हैं <clears throat> Muslim women's right to maintenance. Muslim women का क्या अधिकार है मेंटेनेंस से, ये बार बार सुप्रीम कोर्ट के पास मल्टीपल जजमेंट्स आते हैं जिसमें मुस्लिम विमेन के राइट ऑफ मेंटेनेंस को डिस्कस किया जाता है। जनरली अगर हम मुस्लिम लॉज की बात करें, उनके पर्सनल लॉज की बात करें, शरिया लॉ के बारे में बात करें, तो वहाँ पर क्या मेंशन्ड है, वहाँ पर ये मेंशन्ड है कि इद्दत पीरियड के दौरान उनको जो है क्या ग्रांट किया जाएगा, मेंटेनेंस। इद्दत पीरियड क्या है, अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है, हस्बैंड के साथ आपका डाइवोर्स हो जाता है, तो तीन महीने तक आपको इद्दत पीरियड ऑब्जर्व करना होता है और उस इद्दत पीरियड के दौरान you can not marry anyone. ठीक है, तो it is a period of purity you can say, और उस समय ही सिर्फ आपको मेंटेनेंस मिलेगी। This is what is written in the personal laws. But यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट बात करता है 125 सीआरपीसी की। वो क्या कहता है सुप्रीम कोर्ट यहाँ पर कि भाई 125 सीआरपीसी तो क्या है, एक जनरल प्रोविजन है, it is applicable to all, उसमें रिलीजन के बेसिस पर कोई भी बाइफर्केशन या डिवीजन नहीं है। कोई भी धर्म की फीमेल, चाहे वो हिंदू है, चाहे वो क्रिश्चियन है, चाहे वो मुस्लिम है, any female can claim maintenance under section 125 CrPC. ठीक है जी, now let's see what happens here. <clears throat> Supreme Court examines divorced Muslim women's right to maintenance under section 125 CrPC. Supreme Court's recent ruling in the matter of Muhammad Abdul Samad versus State of Telangana reaffirms that Muslim women divorced through triple talaq can seek maintenance under section 125 of Criminal Procedure Code alongside provisions of the Muslim Women Protection of Rights of Marriage Act 2019. यानी कि मुस्लिम लॉज जो आपके पर्सनल लॉज हैं उनके अंडर आप मेंटेनेंस क्लेम करना चाहते हो वो तो आप कर ही सकते हो, बट अगर आप सेक्शन 125 सीआरपीसी जो कि एक क्या है? एक सेक्युलर प्रोविजन है जो सभी रिलीजन्स को एक समान ट्रीट करता है। आप अपने पर्सनल लॉज के साथ साथ 125 सीआरपीसी में भी जो है मेंटेनेंस क्लेम कर सकते हो, ठीक है जी, in order to protect the rights of the Muslim women. अब हम बात करते हैं यूसीसी। यूसीसी क्या है? यूनिफॉर्म सिविल कोड। हमारे देश को हम क्या कहते हैं? हमारे देश में डाइवर्सिटी है, diversity in food, diversity in culture, diversity in clothing, diversity in language, तो मल्टीपल डाइवर्सिटीज हैं। वैसे रिलीजन्स में भी अगर हम देखें डाइवर्सिटी है। कैसे? मैरिज लॉज अलग हैं, डाइवोर्स के लॉज अलग हैं, इनहेरिटेंस के लॉज अलग हैं, ठीक है, एडॉप्शन के लॉज अलग हैं, हर धर्म का अलग अलग कानून है। यूसीसी कहता है कि भाई पूरे देश में एक जैसा ला, कानून लागू होना चाहिए। ये जो रिलीजन के बेसिस पर बाइफर्केशन डिविजन्स की गई हैं, इससे बहुत कंफ्यूजन क्रिएट होता है। So why not create a law which is applicable to all equally, जिससे कि जो ये कंफ्यूजन अराइज हो रही है, सपोज मान लो इंटर रिलीजियस मैरिजेस होती हैं, वहां पर ये कंफ्यूजन जरूर अलाई, अ, मतलब अराइज होती हैं या क्रॉप अप होती हैं कि भाई जहां पर इंटर रिलीजियस मैरिज होगी अब हम किसके रिलीजन से गवर्न होंगे, हम इनहेरिटेंस कैसे करेंगे, हम अगर डाइवोर्स लेना चाहते हैं तो हम डाइवोर्स कैसे लेंगे। तो इससे बहुत सारी कंफ्यूजन अराइज हो जाती हैं। ऐसी कंफ्यूजन्स को दूर करने का सोल्यूशन है हमारा यूसीसी। अब यूसीसी के बारे में आर्टिकल 44 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन बात करता है। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 44 है, जो कि एक directive principle of state policy है, यानी कि एक वेलफेयर प्रिंसिपल है, जो कि हमारी गवर्नमेंट को डायरेक्शन है कि आप लोगों के वेलफेयर के लिए, पब्लिक वेलफेयर के लिए एक ऐसा कानून बना सकते हैं which will be equally equally applicable to people of all the religions. ठीक है जी। नाउ प्रेसिडेंट ने उत्तराखंड में अप्रूव कर दिया। Uttarakhand has become the first state to get UCC. The Uttarakhand Legislative Assembly's passing of the Uniform Civil Code of Uttarakhand Bill in 2024 seeks to consolidate laws regarding marriage and property inheritance. यानी कि जितने भी हमारे पर्सनल लॉज हैं, रिलीजन के बेसिस पर बाइफर्केशन नहीं होगा, सबके लिए एक जैसा ही कानून होगा। No matter to which religion you belong, एक ही एक ही जो लॉ है आप सब पर इक्वली एप्लीकेबल रहेगा। ठीक है जी। तो इस तरीके से कोई भी जो डिस्क्रिमिनेशन है वो रूल आउट हो जाता है। Then MP MLAs facing bribery charges no immunity. वैसे जनरली हमारे जो एमपीज हैं यानी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं, जो हमारे एमएलएज हैं यानी कि जो स्टेट असेंबलीज में हमारे लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उनको कुछ इम्यूनिटी दी जाती है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस जिसको हम कहते हैं। Section 105 and section 190, article article 105 and article 194, ये दो आर्टिकल्स हैं जिनके अंडर हमारे एमपी और एमएलए को हम प्रिविलेजेस देते हैं कि जब हमारे पार्लियामेंट का या असेंबली का सेशन चलता है उस दौरान इनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता, या सेशन में, मीटिंग्स में जब भी ये कोई स्पीच देते हैं, इनकी स्पीच के बेसिस पर इनके खिलाफ कोई लीगल एक्शन नहीं लिया जा सकता। तो इस तरीके से मल्टीपल जो प्रिविलेजेस हैं वो वहाँ पर प्रोवाइडेड हैं उनको। फिर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? Supreme Court strips MPs and MLAs immunity for for casting votes after taking bribes. बहुत बार ऐसे होता है कोई बिल पास करना है या कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन है जिससे रिलेटेड मेजॉरिटी चाहिए, तो मेजॉरिटी लेने के लिए कई बार जो इंडिपेंडेंट एमपीज एमएलएज होते हैं उनको ब्राइब किया जाता है कि तुम हमारे फेवर में वोट कर देना। अब क्वेश्चन यहाँ पर ये अराइज होता है, जो इन्होंने ये वोट डालने के लिए ब्राइब ली, क्या उसके लिए भी उनको इम्यूनिटी मिलेगी? क्या उसके लिए भी उनको जो प्रिविलेजेस ग्रांटेड है उसमें वो कवर्ड होंगे या नहीं? सुप्रीम कोर्ट ने कहा नहीं, जहाँ आप ब्राइब लेके वोट कर रहे हो वो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस या वो इम्यूनिटी का हिस्सा नहीं है, उसके लिए आपके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। ठीक है जी। So legislative immunity for law makers. Law makers कौन है? हमारे एमपीज हैं और एमएलएज हैं, जिनको हम चुनते हैं, जो लेजिस्लेचर का हिस्सा है, वो ही कानून बनाते हैं। Facing bribery charges, recently a constitution bench of Chief Justice of India, अब now he is no longer the Chief Justice of India, and Justice A S Bopanna, M M Sundresh, P S Narasimha, J B Pardiwala, Sanjay Kumar and Manoj Mishra has held Rajya Sabha as a part of basic structure doctrine of constitution. Supreme Court gave the observation in the case of Sita Soren versus Union of India that these provisions within the Constitution of India that deal with the powers, privileges and immunities of members of parliament and members of state legislative assemblies. तो ये तो प्रोविजन होगी कि कौन सी प्रोविजंस इम्यूनिटी के बारे में बात करती हैं। बट सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आपको प्रिविलेजेस दिए भी गए हैं, अगर आपको इम्यूनिटीज दी भी गई हैं, चाहे वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दी गई हैं, बट ऐसा नहीं है कि अंडर द गार्ब और under the veil of this provisions और these privileges कि आप कुछ भी कर रहे हो, आप अंधाधुंध मतलब वायलेशन करे जा रहे हो लॉज का। नहीं, जहाँ पर आप पैसे लेके वोट कास्ट कर रहे हो, मेजोरिटी फॉर्म करने के लिए ब्राइब की जा रही है, उसके लिए आपके खिलाफ एक्शन लिया जा सकता है। उसके लिए एमपी एमएलए के पास कोई इम्यूनिटी नहीं है, कोई प्रिविलेजेस उनके पास नहीं होंगे। ठीक है जी। अब है पतंजलि। देखो पतंजलि और सुप्रीम कोर्ट का क्या था, I hope आप सभी को याद ही होगा क्या था ये एपिसोड। कोविड के टाइम पतंजलि ने बहुत ही मतलब ऐसे न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट्स डाली थी कि हम जो दवाई दे रहे हैं उससे सबका कोरोना का इलाज हो जाएगा, बाकी जो सब दवाइयाँ हैं वो सब फेल हैं, वो सब खराब हैं। तो एक तरीके से सबको खराब और खुद को एकदम एक नंबर का नवाब बना दिया था किसने, पतंजलि ने। तो इसके रिगार्डिंग जो हमारी मेडिकल एसोसिएशन ऑफ इंडिया है या मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया है, उन्होंने भी इस इनको कहा कि आप ऐसे फॉल्स क्लेम्स नहीं कर सकते, जिससे रिलेटेड ये मैटर जो है फिर सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचा। फिर पतंजलि को क्या कहा गया, ये मिसलीडिंग एड केस था, आपने मिसलीडिंग मतलब लोगों को झांसे में लाने वाली, लोगों को बेवकूफ बनाने वाली एड्स जो ये न्यूज़पेपर में डाल, डाली हैं। Recently Supreme Court has issued directions to shield consumers from misleading advertisement.
मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट नहीं कर सकते, फॉल्स क्लेम्स आप अपनी एडवर्टीजमेंट्स में नहीं कर सकते। आपने अगर झूठ बोला है, लोगों ने उसको विश्वास किया है, लोगों को फिर उससे कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं, तो उसके लिए आपके खिलाफ लीगल एक्शन लिया जा सकता है। This directive arose from a case involving misleading advertisements propagated by Patanjali Ayurveda. As a tide over solution, the court mandated that advertis- advertisers adhere to the cable TV network regulation rules by submitting their self declarations. तो कुछ ना कुछ तो जो ये न्यूज़पेपर में एडवर्टीजमेंट्स हो रही हैं, एडवर्टाइज करने वाले लोगों की भी तो कुछ तो लाइबिलिटी होनी चाहिए कि यू शुड क्रॉस चेक और you should verify somehow the facts. ऐसे ही किसी के भी कहने पे आप कुछ भी वेरीफाई नहीं, आ, कुछ भी एडवर्टाइज या पब्लिसाइज नहीं कर सकते। जो पब्लिसाइज कर रहा है उसकी तो लाइबिलिटी है ही। जैसे अगर हम सेंसरशिप की बात करते हैं, जो टीवी पे या हम ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे कोई भी कंटेंट देखते हैं, उसमें भी एक क्या है, सेंसरशिप है। एडल्ट्स कौन देख सकते हैं और सब बाकी चीज़ें कौन देख सकते हैं, तो वो क्या एक सेंसरशिप है। तो लाइक वाइज जहाँ न्यूज़पेपर में भी हम ऐसी एडवर्टीजमेंट्स देखते हैं, जो व्यक्ति झूठी इंफॉर्मेशन दे रहा है, मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन दे रहा है, उसकी तो लाइबिलिटी है। और इसको स्ट्रिंजेंट और इसको स्ट्रिक्ट बनाने के लिए क्या किया गया है, जो न्यूज़पेपर में वो चीज़ एडवर्टाइज हुई है उनको भी ध्यान रखना है कि ऐसी मिसलीडिंग एडवर्टाइजमेंट्स को वो प्रमोट ना करें। ठीक है जी। अब इसके बाद आगे देखते हैं, इस केस में सच हुआ क्या था। फिर अल्टीमेटली इनको एक पब्लिक अपॉलोजी देनी पड़ी थी। पब्लिक अपॉलोजी देने के बाद ही इसके बाद इस he was let off from this particular case. ठीक है, चलो अब है पुणे पोर्शे केस। ये तो बहुत ही लाइमलाइट में रहा था। There was a child, there was a, not exactly a child, he was intoxicated. I think he was around 16 17 years of age and he was driving very rashly, जिससे दो लोगों की डेथ हो जाती है। अब सवाल यहाँ पर क्या हुआ था कि जो जिस व्यक्ति ने इनका केस देखा, जो जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड के पास ये केस जाना चाहिए था, वहां पर उसको क्या है, सिर्फ एक पब्लिक अपॉलोजी, आपने कहा, आ, उनको कहा गया कि आप एक अपॉलोजी लेटर लिख दो या आप एक लेटर लिख दो, लेटर लेटर की इंफॉर्मेशन यहाँ पर भी मेंशन होगी कहीं ना कहीं। उनको कहा कि बेल जिस ग्राउंड पे दी गई उनको, वो बहुत ही लीनियंट बेल कंडीशंस थी। आपने सपोज किसी का मर्डर कर दिया और आपको ये कह के बेल ग्रांट कर दी जाए कि हाँ आप एक अपॉलोजी लेटर लिख दो और हम आपको बेल दे देंगे, इज दैट फेयर? नो। जब वो सारी चीज पब्लिक नोटिस में आई, पब्लिक नोटिस में आने के बाद उसको चैलेंज किया गया कि जहां पर इतनी सीरियस नेचर का ऑफेंस हुआ है, जहां किसी की डेथ कॉज हुई है, कैसे इतनी इजीली किसी व्यक्ति को बेल ग्रांट की जा सकती है। फिर वो जो है वो सारा केस दोबारा खुला, जिसमें उस बच्चे के पेरेंट्स, उसके दादा या जिस किसी ने भी फॉल्स एविडेंस क्रिएट किए थे, चाहे वो डॉक्टर्स भी थे, उन सबको फिर इस केस में लूप इन किया गया। So public Pune Porsche case, there is a serious public outrage brewing currently over the lenient bail conditions given to 17-year-old minor who allegedly crashed his father's Porsche under influence of alcohol on the night of, uh, May 19, instantly killing two software professionals. When the minor was first produced before the Juvenile Justice Board by the police, section under section 12 of JJ Act placed three options before them, them irrespective of whether the offense was bailable or non-bailable: release him on bail with or without surety, release him under the supervision of a probation officer, release him under care of a fit person. तो यहाँ पर ग्रेविटी ऑफ ऑफेंस पे ध्यान ही नहीं दिया गया, कितना सीरियस नेचर का ये ऑफेंस है ध्यान ही नहीं दिया गया, बस एक अपॉलोजी लेटर लिख दो और आपको बेल मिल जाएगी। Is that fair? It is not fair. अब जेजे एक्ट भी क्या कहता है, जहाँ पर हीनियस ऑफेंस होता है, हीनियस ऑफेंस मतलब ऐसा ऑफेंस जिसकी पनिशमेंट 7 साल से ऊपर है, जहाँ एक 16 से 18 साल का बच्चा कोई हीनियस ऑफेंस कमिट करता है, he can be tried as an adult, उसको एडल्ट की तरह कोर्ट में ट्राई किया जा सकता है, उसको एडल्ट की तरह पनिशमेंट दी जा सकती है। तो इस केस में भी अब आप लोग मुझे बताओ whether he should be tried as an adult और not, whether he has committed a heinous offence और नॉट, बताओ। I will be waiting for your response in the comment section. हाँ जी, फिर उसके बाद एक और अगला नया स्कैम आ गया था हमारा पब्लिक एग्जामिनेशन एक्ट। क्यों आया? नीट के एग्जाम में बहुत बड़ा एक घपला था जिसको सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया गया कि एक ही रैंक पर, फर्स्ट रैंक पर इतने सारे बच्चे कैसे हो सकते हैं, या जो जैसे मार्क्स कैलकुलेट गए, किए गए हैं उसका फॉर्मूला गलत है। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं कुछ लूप होल्स थे एग्जामिनेशन में, मिसकंडक्ट किया गया था, सही तरीके से इस पेपर को कंडक्ट नहीं किया, इसमें बहुत सारी इरेगुलरिटीज थी। ठीक है, उन इरेगुलरिटीज का पता चलने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा नहीं है कि पेपर को कैंसिल कर दिया था, क्योंकि इतने सारे बच्चे इसमें अपियर होते हैं, इट इज हार्डली पॉसिबल कि इस पेपर को दोबारा कंडक्ट किया जाता है इतने शॉर्ट नोटिस पे, तो सुप्रीम कोर्ट ने काउंसलिंग को भी अलाउ कर दिया था। बट यहाँ पर कुछ केसेस में बच्चों को ग्रेस मार्क्स जरूर दिए गए थे, ठीक है, बट कहीं ना कहीं कुछ तो ऐसे बच्चे फिर भी होंगे जिसके, जिनके साथ इनजस्टिस हुआ होगा, है ना। तो इस सबको देखते हुए उसके बाद सिमिलर एक स्कैम या एक, अ, हमें पॉसिबिलिटी नजर आई थी यूजीसी नेट एग्जाम में। अब यहाँ पर इन्हीं चीजों को देखते हुए हमारी गवर्नमेंट ने एक नया एक्ट लाया जो है public examination prevention of unfair means act. The Public Examination Prevention of Unfair Means Bill was introduced in Lok Sabha on February 5th, 2024. It received President's assent on 12th February, notified by government on June 21. The bill seeks to prevent use of unfair means in public examination. Public examination refers to examination conducted by authorities specified in the schedule of the bill notified by the central government. अब सेंट्रल गवर्नमेंट कोई एग्जाम कंडक्ट कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट कोई एग्जाम कंडक्ट कर रही है, अनफेयर मींस पेपर लीक किया जा रहा है, या फिर पेपर नहीं लीक किया जा रहा है तो वहाँ पर ही उनको मदद की जा रही है पेपर में, या कोई सर्विस प्रोवाइडर है, कोई जो सेंटर पे है, सेंटर जहाँ पर बना है वो किसी की गलत तरीके से मदद कर रहा है, तो जो भी कोई व्यक्ति इसमें रिस्पॉन्सिबल होगा, चाहे कोई वो बच्चा है जो चीटिंग करते हुए पकड़ा जाता है, किसी से मदद ले रहा था, each and everything, each and every person can be held liable. सभी के खिलाफ लीगल एक्शन लिया जा सकता है और करोड़ों रुपए तक का भी फाइन जो है यहाँ पर अप्लाई या इम्पोज किया जा सकता है और जेल में भी भेजा जा सकता है। तो इस कानून को बनाने का पर्पज यही था ताकि लोगों के मन में एक डेटरेंट इफेक्ट क्रिएट किया जा सके कि अब जो है अगर कोई भी चीटिंग करता हुआ पकड़ा जाता है, मदद करते हुए पकड़ा जाता है, तो करोड़ों रुपए तक का जो फाइन है यहाँ पर इम्पोज किया जा सकता है। ठीक है जी। फिर हमारा आया वक्फ बिल। वक्फ बिल में भी कि क्या कोई भी प्रॉपर्टी जो वक्फ बोर्ड कहता है क्या वो उसकी प्रॉपर्टी मानी जाएगी, कुछ तो क्राइटेरिया होना चाहिए, उससे रिलेटेड ही हमारे पार्लियामेंट में एक नया कानून लाया गया। अब यहाँ पर क्या है, union ministry, union minority affairs minister introduce the Waqf amendment bill in the Lok Sabha, proposing approximately 40 changes to the Waqf Act, including several key amendments. The proposed amendments include modifications at the definition of Waqf and the new regulations regarding the ownership, transfer and registration of Waqf property. Notably introduces a mandate that only individuals practicing Islam for at least 5 years can create a Waqf and that Waqf alal ul, uh, Aulad, the endowments for the donor's family cannot deny inheritance rights to heirs including women. एक तरीके से एक क्राइटेरिया फिक्स कर दिया कि कौन लोग वक्फ प्रॉपर्टी अपनी डिक्लेयर कर सकते हैं। If somebody is practicing Islam for last 5 years, they, uh, those individuals only can declare their property, can create a waqf. ठीक है, ऐसे ही नहीं है कोई भी मुँह उठा के यूँ कह देगा कि हाँ जी चलो ये वक्फ प्रॉपर्टी हो गई आज से। There has to be certain standards. और यहाँ पर भी जो इनके वक्फ बोर्ड भी बनेंगे वहाँ पर भी ये कोशिश की गई कि कुछ, uh, पहले क्या था, only people of this particular religion were a part of the Waqf board. अब कोशिश की गई people of the other religious backgrounds will also form, will also be a part of these boards, ताकि एक तरीके से पा-, अ, यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी या अकाउंटेबिलिटी जो है इस वक्फ बोर्ड की वर्किंग में बनी रहे। ठीक है जी। अब इसके बाद आगे चलते हैं। Next we have Aparajita bill. Aparajita bill, uh, anti rape bill इसको कहते हैं। रिसेंटली वेस्ट बंगाल में जो जैसे एक डॉक्टर के साथ रेप किया गया, बहुत ब्रूटली उनको मर्डर किया गया, उसके बाद ये अपराजिता बिल जो है पास किया गया in state of West Bengal. ये स्टेट स्पेसिफिक कानून है, it is not applicable throughout India. ऐसे ही मल्टीपल टाइम्स ऐसा होता है कि स्टेट्स के पास अथॉरिटी है, अगर वो कोई कानून बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। अगर किसी पर्टिकुलर ऑफेंस को वो अपने स्टेट में ज़्यादा पनिशमेंट देना चाहते हैं, बहुत हार्श पनिशमेंट देना चाहते हैं, वो दे सकते हैं। दे हैव दिस राइट, क्योंकि जो हमारे लॉज हैं, हमारे ये कंकरेंट सब्जेक्ट है। कंकरेंट मतलब इन पे सेंट्रल गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है और हमारी स्टेट गवर्नमेंट भी कानून बना सकती है। तो यहाँ पर अपराजिता बिल से जो रेप कमिट करते हैं लोग या रेप करने के बाद डेथ कॉज कर देते हैं विक्टिम की, डिसीज्ड पर्सन की, उनके लिए स्ट्रिंजेंट लॉज यहाँ पर अपराजिता बिल में बनाए गए। तो these are some of the topics जो बहुत मतलब मुझे लगा कि मेरे हिसाब से ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो आपको आपके legal reasoning में मिसलेनियस पैसेजेस की फॉर्म में देखने को मिल सकते हैं। ये टॉपिक्स आप लोग इस इनके बारे में और भी अच्छे से और इंफॉर्मेशन गैदर कीजिएगा। अलॉन्ग विद दिस एक और चीज आपको पढ़नी है, नए criminal laws, new criminal laws and changes, new criminal, new criminal laws changes brought, क्या क्या चेंजेस आए हैं, जैसे कि ऑनलाइन एफआईआर करा सकते हो, जैसे कि कम्युनिटी सर्विस एक नई पनिशमेंट ऐड की गई है। इसके अलावा कुछ ऑफेंसेस को, some offences decriminalise, now they are no longer offences. तो इस तरीके से आपको इन सब चीज़ों के बारे में भी पढ़ना है। तो, अ, हमारे नए क्रिमिनल लॉज से क्या-क्या बदलाव आए हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भी आपसे पेपर में पूछा जा सकता है। ठीक है जी। So that's all about today's session. I hope this session turns out to be very helpful for all those students who are appearing for the CLAT 2025 examination. इसके अलावा अगर आप लोगों के कोई भी डाउट्स हों, कुछ भी कंसर्न्स हों, feel free to ask me in the comment section. या आप कोई और रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं, कुछ और चीज़ चाहते हैं जो आपको बताई जाए, डिस्कस की जाए आपके साथ, feel free to tell me in the comment section and we will definitely make a video for all of you ताकि आप लोगों को हेल्पफुल हो सके वो आपकी CLAT एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है जी। So that's all about today session. Thank you everyone. I hope you all have a great day. All the best to all my lovely students.